नमस्कार दोस्तों आप सीखे चैनल में आपका स्वागत है आज मैं एक खुबसुरत सा बॉर्डर डिजाइन लाए हूँ यह बनाने में बहुत ही आसान है और बहुत खुबसुरत इसे आप अपने नार्मल बॉर्डर की जगा इस्तेमाल कर सकते हैं यह आपके प्रोजक्त की शोभा बढ़ा देगा बॉर्डर बनाने से बताने से पहले आप से अन्रोध है कि यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आया है तो क्रिप्या चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो का नौटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और धेर साइस डिजाइस देखने के लिए आप मेरे पुराने वीडियो देख सकते हैं तो चलिए फ्रेंस हम बार्डर बनाते हैं तो हम पहले फंदे को उल्टा बुन लेंगे उन दूसरी ओर करेंगे नेक्स्ट फंदा सेदा तो इन ही दोनों फंदो को हमें पूरी लाइन में दूराना है एक फंदा उल्टा बुनना है और दूसरा फंदा सीधा एक फंदा उल्टा और दूसरा फंदा सीधा एक फंदा उल्टा और दूसरा फंदा सीधा तो एक फंदा उल्टा बुनते हुए और दूसरे फंदे को सीधा बुनते हुए पूरी लाइन कम्प्लेट कर लेंगे अब आ जाते हैं हम रॉंग साइड में अब देखिए पहला फंदा उल्टा है तो इसे हम सीधा बनेंगे या फिर इसे स्लिप करेंगे तो स्लिप करने के लिए हम ऐसे इसमें नीट वाइस लाई डालेंगे और ठ्रेड को गुमा कर अपने तरफ लाएंगे अगला फंदा देखिए सीधा है तो इसे हम उल्टा बनेंगे अगला फंदा उल्टा है तो इसे हम सीधा बनेंगे और नेक्स्ट फंदा सीधा है तो इसे हम उल्टा यानि जो फंदा सीधा है उसे हम उल्टा बुनेंगे और जो फंदा उल्टा है उसे हम सीधा बुनेंगे हमें बुरना एक फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा ही है लेकिन उल्टे वाले फंदे पे हम सीधा बुनेंगे और सीधे वाले फंदे पे हम उल्टा बुनेंगे एक फंदा सीधा बुनेंगे और अगला फंदा उल्टा बुनेंगे लेकिन सीधे वाले फंदे पे हम उल्टा बुनेंगे और उल्टे वाले फंदे पे हम सीधा बुनेंगे देखिए हम फिर सामने की तरफ आ गए अब पहला फंदा देखिए यह सीधा है तो इसे हम उल्टा बुनेंगे सीधे पे उल्टा और उल्टे पे सीधा दोनों तरफ से हमें यही करना है, जो फंदा हमें सीधा दिखाई देगा, उस पे हमें उल्टा बुनना है, और जो फंदा उल्टा दिखाई देगा, उस पे हमें सीधा बुनना है, पंदू का कोई बंदन नहीं है, आप अपने प्रोजेक्ट के मताबिक कितने भी फंदे डाल सकते हैं हमें दोनों साइट से बस एक फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा बुनना है सीधे पे उल्टा और उल्टे पे सीधा देखिए फ्रांस इन्हीं दोनों फंदों को दूराने से ये खुबसूरत सा डिजाइन बन के तियार हो जाएगा देखिए मुती जैसा खुबसूरत सा डिजाइन इसे हम शीड स्टीच कहते हैं सामने से और बैक से दोनों साइट से एक जैसा ही दिखाए देता है ये खुबसूरत सा सीड स्टीच इसे आप अपने किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं चाहें बेबी स्वेटर लेडी स्वेटर शॉक्स शूज काप किसी में भी आप इसे अप्लाई कीजे ये बहुत ही अच्छा लएगा तो फ्रांस डिजाइन आपके सामने ह आशा है आपको पसंदाया होगा तो यदि आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब थैंक्स पर वाचिंग